हेलो फ्रेंड्स, मैं doctor Deepika Mundada, physician from Nashik, आज आपका स्वागत कर कर रही हूँ। आज मैं लेके आई हूँ प्रेगनेंसी में क्या क्या एक्सरसाइज हम कर सकते हैं और क्या नहीं कर सकते, हमारी क्या गलत अवधारणाएं बनी हुई है, चलिए डिस्कस कर लेते हैं। और मैं बीइंग अ डायबिटोलॉजिस्ट और क्रिटिकल केयर स्पेशलिस्ट ये जानकारी आपको इसलिए देना महत्वपूर्ण समझती हूँ कि प्रेगनेंसी मेरा डोमेन तो नहीं है, परंतु प्रेगनेंसी में रिलेटेड जो कॉम्प्लिकेशन होते हैं, स्पेशली ब्लड प्रेशर या डायबिटीज़, हमें काफ़ी मैनेज करने पड़ते हैं। तो क्यों ना आज इन सबको रोकने के लिए, बच्चे के अच्छे ग्रोथ के लिए और माँ के अच्छे स्वास्थ्य के लिए जो ज़रूरी एक्सरसाइज है उस पर डिस्कस कर ले। ज़्यादातर लोग ये समझते हैं कि प्रेगनेंसी में योगा ही बहुत हो जाता है और योगा में मॉडिफिकेशन कर ले तो काफ़ी एक्सरसाइज है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन और सभी का ये मानना है कि 150 मिनट्स मॉडरेट एक्सरसाइज एक हफ्ते में एक लेडी ने करना चाहिए। एक्सरसाइज के लिए सामान्य निर्देश जो नॉर्मल लोगों को भी हम बताते हैं वही आपको मुख्यतः पालन करना है। जैसे कि अगर आपको एक्सरसाइज करने की आदत नहीं है तो धीरे-धीरे शुरुआत करें, पहले स्ट्रेचिंग करें, बाद में रिलैक्सेशन भी करें, वार्म अप करें, फिर अपना धीरे-धीरे अपना लेवल बढ़ाते जाए। अगर आपको हार्ट डिसीज़ है, आपका बीपी कंट्रोल नहीं है, आपका शुगर कंट्रोल नहीं है, या लंग्स का प्रॉब्लम है, किडनी का प्रॉब्लम है, या फिट का प्रॉब्लम है, या कोई जॉइंट्स के इशू है, तो डेफिनेटली आपको केयरफुल होकर अपने डॉक्टर से कंसल्ट करके ही आगे बढ़ना है। प्रेगनेंसी में क्या स्पेशल प्रिकॉशन है, तो वॉलसल्वा मैन्यूवर, मतलब अगर आप एक्सरसाइज कर रहे हैं और उसमें ब्रीदिंग को रोक रहे हैं लंबे समय तक और आप रोक नहीं पा रहे तो वो करना नहीं है आपको। जैसे कि प्लैंक पोजीशन अगर ज़्यादा देर तक होल्ड नहीं करे तो अननेसेसरी आगे ना बढ़े। वैसे ही फॉरवर्ड बेंडिंग, जिसमें कि आपके बेली को फ्लेक्स करना पड़ेगा, स्टमक को फ्लेक्स करना पड़ेगा, कमर को, ऐसे वाले एक्सरसाइज जिसमें वेट लिफ्टिंग है और कमर को भी मोड़ना है, वैसे वाले आप नहीं करेंगे। और अगर सिर के ऊपर वेट लिफ्टिंग करना है तो थोड़ा सा सेकंड थर्ड ट्राइमेस्टर में उसको भी अवॉइड कर सकते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट है एथलीट जो ऑलरेडी रनिंग कर रहे हैं या कुछ गेम्स खेल रहे हैं, जैसे कि रैकेट गेम्स या बैडमिंटन, क्या इनको मैं बोलूँगी कि आप अवॉइड करें? ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। थोड़ा सा केयर रखें कि आपकी बेली पे कोई चोट ना पड़े, आपको ट्रॉमा ना हो। अदरवाइज़ आजकल तो ये भी देखा गया है कि जो एथलीट्स है, जो फिट है, वो वैसे के वैसे फॉर्म के एक्सरसाइज चालू रख सकते हैं। इसका मतलब कि आप साइकिलिंग कर सकते हैं, डेफिनेटली साइकिलिंग कर सकते हैं, पर मुझे डर है कि आप गिरना नहीं चाहिए, इसलिए मैं बोलूँगी कि प्रॉपर रोड पे ही करें, आप पहाड़ी पे साइकिलिंग करने का शौक न करें। तो प्रिकॉशन क्या-क्या लेना है, सबसे पहले आप देख लीजिए मेडिकल कंडीशन आपकी फिट है या नहीं है। फिर गायनेक की दृष्टि से गायनेकोलॉजिस्ट शायद आपको ऐसे सलाह देगी कि अगर एक से ज़्यादा बच्चा है तो केयरफुल रहना है, या आपको लीकेज है, पानी लीक हो रहा है, ब्लड प्रेशर प्री एक्लेम्पसिया का है, शुगर कंट्रोल नहीं है, या प्लासेंटा प्रीविया है तो भी मतलब कि जो प्लासेंटा है वो नीचे की तरफ है, या आपकी मेम्ब्रेन टूट गई है, पानी लीक हो रहा है, या ब्लीडिंग हो रहा है, या सर्वाइक सर्विक्स आपका लूज है, तो आपको डॉक्टर से पूछ के ही आपकी आगे की एक्सरसाइज करना है।
फ़र्स्ट सेकंड थर्ड ट्राइमेस्टर मतलब पूरे नौ महीने में एक्सरसाइज में कोई ज़्यादा चेंजेस नहीं होते, परंतु फ़र्स्ट ट्राइमेस्टर में भी हम बोलते हैं कि आप जंपिंग वाला एक्सरसाइज अननेसेसरी नहीं करेंगे, आपके नीचे के स्टमक पे कोई ट्रामा हो ऐसे एक्सरसाइज नहीं करेंगे। वैसे ही सेकंड थर्ड ट्राइमेस्टर में नेचुरली बेली का साइज़ बड़ा हो जाता है, पेट का साइज़, तो आप नहीं चाहेंगे कि आप फॉरवर्ड बेंडिंग करें। तो आप क्या क्या एक्सरसाइज कर सकते हैं? एरोबिक्स कर सकते हैं जो कि माइल्ड फॉर्म का रहना चाहिए, वॉकिंग करते हैं, स्विमिंग कर सकते हैं आप, साइकिलिंग भी कर सकते हैं, स्टेशनरी बाइक ज़्यादा अच्छा रहेगा, बैडमिंटन और टेनिस भी खेल सकते हैं, बशर्ते कि आपको गिरने का डर नहीं हो। और तो और आप सिर्फ नहीं कर सकते तो स्कूबा डाइविंग मतलब समुद्र के नीचे वाला एक्सरसाइज और 6000 फीट के ऊपर वाला एक्सरसाइज आपने अवॉइड करना चाहिए। वैसे भी ही हॉट योगा जिसमें कि बॉडी का टेम्परेचर बढ़ता है या फिर पायलट्स एक्सरसाइज आपको अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा ये करने से आपका बॉडी का टेम्परेचर बढ़ना नहीं चाहिए। ये चीज़ों का आप ध्यान रखिए। अगर एक्सरसाइज करते करते आपको चक्कर आ रहा है, सिर दुख रहा है, थकावट हो रही है या दम हो रहा है, पानी लीक हो रहा है या ब्लीडिंग हो रही है तो और बच्चे का मूवमेंट कम हो रहा है तो आपने एक्सरसाइज रोक देना चाहिए। भूखे पेट एकदम एक्सरसाइज करें और लो शुगर हो जाए इसको अवॉइड करना चाहिए और अपने डॉक्टर को रेगुलर कंसल्ट करते रहना चाहिए। तो आप बिलीव मी, वेट लिफ्टिंग या रेजिस्टेंट ट्रेनिंग भी अलाउड है प्रेगनेंसी में, सिर्फ आप उसके लिए फिट होना चाहिए। इससे क्या फ़ायदा होता है? बच्चे को तो फ़ायदा होता ही है सब एक्सरसाइज करने से, अभी तो माँ को भी बहुत अच्छा फ़ायदा होता है, डिलीवरी भी नॉर्मल होती है और बच्चे का ग्रोथ रिटार्डेशन नहीं होता है। तो जैसे मैंने बताया रनिंग भी मदर कर सकती है अगर उसके लिए फिट है, और हार्ट रेट उसका जो होता है 60-70 percent maximum heart rate से क्रॉस नहीं होना चाहिए। तो आपका मैक्सिमम हार्ट रेट क्या है उसको कैलकुलेट करिए प्रेगनेंसी से रिलेटेड, और 60 टू 70 परसेंट आप मैक्सिमम हार्ट रेट को रखिए। आप रेजिस्टेंट ट्रेनिंग मतलब जिम वाला एक्सरसाइज भी कर सकते हैं, योगा भी कर सकते हैं, सिर्फ आपको एक दो पोज अवॉइड करनी है जैसे कि फॉरवर्ड बेंडिंग, और जो रिपीटेशन आप जिम में करना चाहते हैं या घर पे वेट लिफ्टिंग कर रहे हैं उसमें आप थोड़ा सा धीरे से करें ताकि आपको चोट ना लगे। मतलब एक्सरसाइज के फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। Try doing this.